Hello friends, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Trish kitchen और मैं हूं त्रिशा। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इजी और बहुत ही यमी रेसिपी शेयर करूंगी। ये बहुत कम इंग्रेडिएंट से बनता है, घर पे जो रहते हैं हमारा उसी से ये बनाऊंगी मैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पर एक आलू का यूज़ कर रही हूँ। इसको अच्छे से धोकर मैंने पील कर लिया है। इसको फिर हम एक ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। ये अच्छे से ग्रेट हो गया है। इसको एक अलग से बोल में मैं शिफ्ट कर दूंगी। इसके बाद यहाँ पर मैं एक एग यूज़ करूँगी। तो यहाँ पर पोटैटो मैंने एक लिया था, एक लार्ज पोटैटो, इसके लिए एक एग दे रही हूँ, वन एग। अगर आप टू पोटैटोज़ यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पर दो एग्स यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैदा, मैदा दो स्पून यूज़ करेंगे। मैदा डालने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा मिल्क यूज़ करूँगी। इसमें मैं वाटर यूज़ नहीं कर रही हूँ, मिल्क यूज़ करूँगी। आप चाहे तो ग्रेटेड चीज़ भी दे सकते हैं, उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने यूज़ नहीं किया। इसके बाद यहाँ पर सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ अभी मैं। फिर इसके बाद अभी मैं यहाँ पर पेपर पाउडर, इसमें ज़्यादा मसाला नहीं यूज़ करेंगे, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे। फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चीज़ यूज़ कर रहे हैं तो इसी टाइम में चीज़ भी ऐड कर दीजिएगा इसमें। और अगर आप एग यूज़ नहीं कर रहे तो चीज़ ज़रूर यूज़ कीजिएगा। और यहाँ पर अभी है जिंजर, थोड़ा सा grated ginger, chopped onion, chopped green chillies और chopped coriander leaves. Green chillies आप अपने हिसाब से डालिए, आपको कितना तीखा खाना है। इसके बाद इसका जो लास्ट इंग्रेडिएंट है वो यूज़ करूँगी, वो है बेकिंग पाउडर। तो ये वन स्पून भी नहीं है, हाफ स्पून है, हाफ स्पून बेकिंग पाउडर है। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करके एक साइड में रख देंगे। तब तक हम तवा को गरम कर लेंगे। यहाँ पर मैं नॉन स्टिक पैन का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो बटर यूज़ कर सकते हैं। मैं बहुत थोड़ा सा ऑलिव ऑयल दे रही हूँ। नॉन स्टिक है तो ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं है। ऑयल को अच्छी तरह से चारों तरफ से मिलाकर फिर थोड़ा सा हम बैटर को अच्छी तरह से इसमें डालकर स्प्रेड कर देंगे चारों तरफ से, कि किसी तरफ से मोटा ना रहे, चारों तरफ से एकदम हम स्प्रेड कर लेंगे। तो ये देखिए तवा भी गर्म है और इसके बाद इसको कवर कर लेंगे। इसको वन टू टू मिनट तक रखना है। उसके बाद चेक कर लेना है कि नीचे से टूटता तो नहीं है। ये देखिए नहीं टूटा तो एक बार में ये पलट गया। फिर से मैं थोड़ी देर के लिए कवर कर दूंगी, जिससे जो नीचे का हिस्सा है वो भी अच्छे से पक जाए। तो ये भी पक गया है। तो ये आराम से उठ भी जा रहा है क्योंकि मैंने नॉन स्टिक यूज़ किया है इसमें। तो इसको अभी हम सर्व करेंगे। इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए। इसको अगर बच्चों को सर्व कर रहे हैं तो इस तरह से अगर कट करके सर्व करेंगे तो वो खुश हो जाते हैं। इसको केचप के साथ सर्व कीजिए। केचप के साथ ये बहुत यमी लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। Thanks for watching friend. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पर। Till then take care, bye bye.